सिवं सुंदर लेकिन संकर जी का उपर जो ड्रेस है ना बड़े अपगुद्र ड्रेस है वो सुंदर नहीं असुंदर है संकर जी सरी में क्या लगाते हैं विष्णों पाउडर क्रीव चंदन नहीं कभी यह समसान की राख लगाते हैं वह लगपीर उनको क्या चंदन अगुर-कर्फुर मिला नहीं म Legyries Shankar Ji यह पिरणा भैसना यृव वानाम लीन्या संकर जी यह परमभैसनव संकर जी यह परमभक्तों हैं आग जो भकतों होते होते हैं आप अपिपलैने चुपाने के लिए कोशिश करते हैं इसलिए संकर जी बोले अगुर करपुर चंदन ये तह मरी प्रभु प्रिश्न और राम की सिवा में लगेगी मैं तो उनका सेव को हूँ मैं तो ये राख हम बलुगा क्यों संकर जी दुनिया को सिख्या देते हैं जिस शरीर को तुम इतने प्यार करते हो इतने सुंदर सजाते हो इसका परियाम दो मुथी राख है इसलिए गले में हाड़ी का माला धान गरते हैं वलिए शरीर का परियाम दो टुगड़े हाड़ी है संकर जी के सर को पर में कौन साथ कुन चढ़ाते हो धदुरे और आतर जो पेड़ कोई नहीं लगाते हैं जो आपनी आप जंगल में भृट्च हो जाए संकर जी यह बेली चमेली जूई मालत जीम नहीं धामें चलते हैं यह नहीं यह तो मेरे प्रभु बांके लिए अरगे लिए मैं तुमता सेवब हूँ अपनी आप जो जंगल में होगा उसको में ग्राम दर लूँगा इसलिए संकर जी की अलंकार किया है कोई स्वने चांदी नहीं भहिंते हैं संकर जी इनकी पुरा सरीरे में देखो सर्प सर्प है वली यह सर्प कोन है वली यह अनंत देवसाख्या यह संकर जी की गुरु है शिख्या देते हैं अगर अलंकार धार्न करना तो गुरु जी की उपदेश को अलंकार रूप में धार्न करो तुमारी जिंदे की धन्य हो जाएगी सफल हो जाएगी इसलिए संकर जी आपनी आप को छुपाने के लिए कोशिश किया जिसमेरे कोई पह संकर जी वो चुपा नहीं पाए बता सकते हो संकर जी बास दो मिनिट अरे आजा लाइट संकर जी बता सकते हो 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 सं कर दो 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 संकर जी में समसे पवित्र बस्तु है इसलिए संकर जी आपने आप को चुपा नहीं सके बताओ तो क्या संकर जी में समसे पवित्र बस्तु क्या है कौन बोलेगा हाथ उठाओ बोलो कौन सा पवित्र बस्तु बता बाब अरे बोलो हाथ उठाए बोलो क्या है अरे जोर शे बोलो कौन है क्या है किसने बोला गंगा है कौन बोला इसलिए संकर्जी की जका में सबसेर पवीद्य वस्तुसरी गें भीज व्यै, governance ये इसलिए संकर्जी कहा रहतेँ, कयास को उपर में, बर्वक व Uns il High अपनी आपको छुपाने के लिए बरी भजन में कोई डिश्टरल नहीं करें। लेकिन संकर्जी छुपा नहीं पाय। बढ़ श्रीपतिधबावण गंगादेवी की इसलिए संकर जी जब स्रिंगार करते हूआ आये वहाँ पर जो धर्वान था संकर जी ने भोले मैंने सुना हैं नंदक के के लाला भयो है बाबा तु एई से रूम धारन करके आयो है जिसको देख करके मेरा ही धरकन तेजोगे हमरे लाला को तो बड़े जल्दी नजर लग जा भी इसलिए लाला का दर्सन नहीं होगा जो सोना चांदी चाहते हो लो और अपना रास्ता देखो उसने जाकरके मैया को बोल दी, मैया आकरके देखे बाबा कहाँ आते हैं, बाबा थोड़ी लाला को दरसन करा दे, बढ़ी हास्री बाद दुन गो, बाबा कुछ दिनी पहले ये पुतना आ गई थी, वो तो देखने में बढ़ी सुंदरी लग रही थी, लेकिन निकली पुतन और तु देखने में बैस लग रही हो, इसलिए बाबा लाला का दरसन नहीं होगा, जो सुना चांदे लेना लो और रास्ता देखो, उन्हें तो कृष्ण को लेकर के खड़ की कोणे में छुपा दी, संकर जी ओही पर त्रिसुल गार करके बैठी गई, और भगवान को स्मर भगवान भगतवसल है, संकर जी को दरसन देने के लिए ठाकुर जी बड़ी जोर जोर से रोए, जितने थप थभी लगाए उतना जोर से रोए, पुरा परिवार परिवार परिशा नहीं होगे, विले आज लाला को क्या हो गया, यह रोना क्यों नहीं बंद हो रहा है, एक गोपी बली मैया, वो जो बाबा आया था ना, वहीं कोई बैठा हुआ, वो कहता है लाला को जब तक दरसन नहीं कराओगे, हम बापस नहीं जाएंगे, वो बैठ करके आँख बंद करके लगता है, तेरे लाला को पर कोई चादट ना कर रहा है, इतने में मैया ने काले देख लाला को, जब एक बाठ उनने परदा खोल करके लाला को दरसन करादी ना, अभी तो लाला जोर जोर से रो रहते और क्लिकला कर हसने लगे, और संकर जी तो रोना सुरू कर दिये, मिया समझ गई बाबा कुछ जानता है, क्योंकि लाला का रोना तो ले लिया, और अप माताओं को पता चले न, इसको हाथ देखना आता है कोई जादो तो न, माताओं सब घर जा ते जाते हैं भी बाबा, बता ओ, हमारे लालाओ को बड़ी जल्दी नजर लाक़ जाएं, तिरे पास में कोई जादो तोना है, भी हाँ, अगल तुम लाला को स्नान कराने का बाद उसका जो पानी घर लाकर के मारे सर पर जाल द le ral गाना सारी तुम और बैस तुम नज़र उतर जाईगी और कुछ ना पड़े गा और ये काम पर गology तो तुम तरे लाला को पर नज़री नहीं लगा बता दे बले लाला को जो भोजन कराओगे जो प्लेट में बच जाएगी उसको लाहा करके मरे को देपना बले ठीक है बाबा देखो ये साड़े पांच हजाब साल का पहला बाद अगर आप कभी नंदगाओं जाओगे नंदगाओं कौन कोई नंदगाओं आप जब पाहर को उपर में जाओगे देखो कि वहाँ संकर है वो कोन है बले स्री नंदी सुर महादेद अभी भी जो भगवान को सनान कराया जाता है वो चर्णा मृत्व सिधा आती है संकर जी के सर पर डालते है क्योंकि उनको गंगा है को ये बामन भगवान की चर्णा मृत्व है क्रिष्ण कोन है ये बामन का देल का जो मूल का जो मूल है ये स्री क्रिष्णा इसलिए संकर जी को सबसे प्यारा है ठाकुर जी की चर्णा मृतव और ठाकुर जी की प्रसाद क्रिष्ण को भोग लगने का बात सिध्धा आती है स्री संकर जी को पास में जब भगवान कोई चीज भोजन करे उसका नाम प्रसाद है लेकिन वो प्रसाद अगर जब किसी भगतों को सेवा में लगे फिर वो प्रसाद नहीं फिर वो महा महा प्रसाद हो जाता है देखो जितने लोग अच्छे तरह से एक प्रभु राम कोई चीज ग्रहन नहीं करेंगी माता जान की ग्रहन नहीं करेंगी एक सबामान किया करणो महान की लड़ू भी हनुमान जी को सामने रखो आख नजर उठा कर भी नहीं देखेगी क्योंकि हनुमान जी प्रभु राम की सेवक है वो भक्त हैं बगर भगवान की प्रसाद के बगर वो कुछ भी नहीं खाते हैं लेकिन जब प्रभु राम की भोग लग जाए स्री माता जानकी की भोग लग जाए ना फिर इस हनुमान को देने का जज़वत है लपक करिखा ल नहीं दनी चाहिए संकर जी को भी नहीं दनी चाहिए मता देवी को भी नहीं दनी चाहिए कोई भी चीजियों सबसे पहले कृष्ण हो राम हो उनको तुलसी दल से ठाकृती को भोग लगाओ भोग लगा करके घर किसी देवादेवी को दो सब देवादेवी प्रसन हो करके भोजन करते हैं और बड़ी खूस हो जाते हैं ठीक है ना इसलिए कोई भी चीजियों बांके वियारी को देखर के लड़ गुपाल को देखर के सारे देवादेवी को देनी चाहिए अभी कृष्णा हो गए छे महिना की हो गए एक दीन मैया जसुदा ने देखा कृष्णा ने अपनी आप उन्हें करवड ले ली मैया तो बड़ी खोस हो गई लाला का सरीज में ताकत अपनी आप उसने करवड ले लिया आज धर में उत्सम मनाओंगी उनने सारे अड़सी पड़सी माताओं को बुला दी अपना आंगन को खाली करके सारे दूद दही जो थी एक बेल गारी को उपर में रख ली और जितने माता हैं आ करके बैठी गई और बड़ी सुंदर किर जियो सामला ऑऱ जिली तेरी पगडे रख ली बिका लुट पिदी तेरी पघड़़ी जो पुल में आयो नंदलाला मेरो पुल में आयो नंदलाला अगो फियो से पढ़े गया अगो पाला जीओ जीओ स्याम लाला जीओ नंदलाला फिली तरी पढ़े रंग आला जीओ स्याम लाला जीओ स्याम लाला जीओ स्याम लाला फिली तरी पढ़े रंग आला अमतरो काना उवा उवा आसमझावे सोनंदा भुआ जियो जियो स्याम लाला जियो ठचलाला पिली तरी पगरे रख जाला जियो स्याम लाला जियो स्याम लाला अभी कृष्ण लेट हुए थे बेल गाड़ी को नीचे इतने में कृष्ण का आग खुल गई भाईया मेरे लिए उत्सव हो रहा है कृष्ण अभी कृष्ण आना चाहते हैं लेकिने अभी कृष्ण को घुटन पर भी चलना नहीं आता हैं आज ठागुर ने करवट लिए कृष्ण सोचा अगर थोड़ी से जोर जोर से रोऊं मैया को कान में पड़े न हो सकता हैं मैया मेरे को उठा गर गिले जाए इतने में कृष्ण जोर जोर से रोना सुरू कर दी लेकिने मैया की इसको कुछ लेना देले में लगी हुई थी मैया को कान में पड़ी नहीं कृष्ण तो ठग गए बहले कम तक रो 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 तो ठग गया में इतने में कृष्ण की इच्छा सक्ति जोगमाया ने कंस को प्रना की कंस ने एक राध्यस को भेज दिया जिसका नाम था त्रिनाबर्त ये पुर्व जन्म में ये इसका नाम था उत्काच हिरनाख्या बेटा एक दिनी एक रिशी की आश्रम पर उसने प्रवेश किया और उसने प्रवेश करते हुए उसने सारे बाग को उनने उखाड दाल देखो ये बच्छा इधर जो लोग है ना उस देख एक दिन उसको बाग को उजार दी रिशी बड़े कृती तो हुए वले इसलिए क्या वगवान तरे को इतने लंबे चवड़े बनाए संतों की ठाकरजी की बाग को उजारने के लिए तेरे सरीरी में जो अभिमान है अभिसाप देता हूं तेरे सरीरी नहीं रहेगा धीरे ध क्रिश्ण सुर्ण में ब्रॉक्ति को हुआ है अंगे उन्की परसे तरे को मुःति मिलेगी अंबिया उसको भैज दिया जायो मेरे काल गतुंपर करके । अभिए अब आगया सटार श्रूर आगया किर्श्णंग देखा कहां पर किर्श्णा देखा बेल गारी को निचे लेट हुए उसका कह सरी नई तीक नहीं सोचा इसको उपर में सवार हो जाता हूँ और धीरे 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 धादे धादे बूरा कुर्श्णग में दबा दूँगा इतने में कृष्णा अपना चर्णा को धीरे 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 चलाना सुरू किया और चलाते चलाते उन्हें एसे ठोकर मारे एकदम गारी को उन्हें पलट दिया और उहां पर सबके सब गोपियां बैट करके किर्टन कर रहे थी अब भी पलट गया तो इतने में सब के सब भागते हुए आए बलो भीया पलट गया तो पलटी के इसे कोई आधी तुफान तो है ही नहीं लेकिन कृष्ण की छोटे-छोटे सखाओं ने देखा था ये कृष्ण की चर्न की ठोकोर सही गारी पलट गई उन लोग ने मैया को बोले लेकिन मैया ने विस्वास में की इतने में कृष्ण को मैया उठा करके ओखिर्टन को बीच में ले गई और फेर गोपियों ने कृष्ण करना सुरुखी फिर कृष्ण खोस हो गई अगर पहले से ही अगर मेरे ऊहां ले आते ही फिर इतना में नटखट करता है नहीं में इतना देखो यहाँ पर ठापुर जी एक बड़े सुंदर सिख्या देता है अब ध्यान देखर सुनो इसमें सिख्या क्या भी से किया है इसका नाम उत्सव क्या कर रहे थे उत्सव कर रहे थे लेकिन यो उत्सव में क्या क्या क्रिश्ण को उन्होंने उहां से उन्हें अलव कर दिया कहा रख दिया बेल गारी को उपर में और जितने घर का बेल गारी को निच्चे उन्हें लेटा दिया और जितने सारे सामान ठाना उनने बेल गाड़ी को उपर रख दिया मतलब है अगर हम कोई उत्सव करते हैं अगर भगवान को कर दे निच्चा और ये दुनियादारी बस्तु को कर दे उच्चा भगवान ने कहा मेरे लिए ये उत्सव हो रहा है और मेरे कोई यहाँ से अलग है तुँ ने कर दी इसलिए भगवान ने चर्ण की जितने दूड नहीं उन्हे ने सब के सब दसनच कर दी हैं इसलिए क्रिस्चन सिख़्ा देए हैं अगर कोई उत्सव हो अगर मेरे कोई वहाँ से अलग है अलग कर दिया ना हम कभी कभी क्या करते हैं जесिए साधी हो रही है नहीं तो बच्चे का कोई बर्त बना रहे हो हम क्या करते हैं सराव दुनिया लोग मों को बुलाएगी उनके लिए खाना बिना बनाएगी सबको कपडा लता देंगे लेकिन भगवान जैसाव पत ऐसे ठाघुरु जी बैटेंगे उनके लिए कोई भोग नहीं लगाते हैं वो ठाघुरु जी को भोग नहीं लगाते हैं सरह busy सब्दा नहीं कितने बोतल तुड़वा देते हैं और कितने मूरगा को कितने बकरी को हत्या कर देते हैं देखो एक संत कह रहे थे एक बहुत बड़े का संत कह रहे थे ध्यान देखर सुना बल जिसी बच्चे का बर्थ दे में तुमने इतने बोतल तुड़वाया और इतने जानवार को तुमने हत्या की वो बच्चे का कभी कल्यान हो सकता है वो कह रहे ते अगर बच्चे का सा साल होगा न वो जट बच्चा साल में उतर कर आ जाईगी क्योंकि तुमने उसकी उद्दे समें इतने पाप तुमने की है इसलिए यह क्या करने चाहिए सुधर रूप में खाना बनाओ बना करके सबसे पहले गोपाल जी को भगवान को भोग लगाओ ठाकुर जी की प्रसाद हो गया देखना बच्चे का कल्यान ही कल्यान है और उल्टा पुल्टा डिस्को ड्यान समें नहीं नाच करके उल्टा पुल्टा भिलिमी का गाना नहीं लगा करके ठाकुर जी का भजन लगा, भगवान की भजन लगे, जिसमें सुनने वालका भी कल्यान है, और सुनाने वालका भी कल्यान है, दोनों का ही कल्यान है, और घर में बैटी करके, कोई भी नहीं हो, घर में थोड़ी समय बैटी करके, जिरे जाल सक्रूँआ ए्लाफ somehow को करे दे दना के भोता है को को की वारत को करो जना Khाह ca फिल tuition क मारेख ऑ्लाफ श्तूजन की वारत के वारत के उना का मों सेना का वारत के एली क्या हो गिरा बलस्य ब्रंदावन विहारी लाल की कोई भी अनुस्थान हो उसमें ठाकुरजी का भजन और कृतन करो क्योंकि भगवान की जो भक्ति है वो मंगल भवन हमंगल हरी इसलिए एक बार हाथ उठाकर के बलो बलो हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण सब के सब बोलो मेरे साथ में Krishna Krishna Hare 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 Ram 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 अभी दीरे दीरे कृष्णा बड़े हो रहे हैं एक दिन मरिया जसुदा कृष्णा को दूद पिला रही थी और मरिया बड़ी डरी हुई थी बिना कार्मे के कारण ये राख्यस लोग मेरे लाला को पीचे हाथ बोगर बड़े गए मैया बड़ी डरी हुई थी इतने में कृष्णा दूद पिते पिते उनने मुह खोले जंभाई लिये इतने चोटी सी मुह में अनंत पड़ी विश्व ब्रमान्द को दिथा दिया मैया तो डर गई मैं क्या अलाई वलाई देख रहे हूँ पर आख बंद पर की खोल पर देखन प्रिष्णा बोल रहे थे मॉया तु डरना नहीं तु मेरे को संधर ना मत समझ रहे हूं और य्युल् これ कि हो ना हो लालागी पेडिकार अब नहीं हो जाए क्रिश्टन बए得 मैया तेरे दूं शे मैं अकाला नहीं पल रहा हूं देख तेरे दूद से विश्व ब्रमांद पल रहे हैं एक दिनी कृष्ण सखाव को साथ में खिलत घलते ब्रमांद घाट में पहुचे कृष्ण सोच रहे हैं ब्रज में जो आए सब के सब एक ही बात कहते हैं राधे तेरी चर्ण की ब्रज दूल यो मिली जाए कि सरा दुनिया क्यों यो ब्रज रज मांते हैं एक दिनी कृष्ण ब्रमांद घाट में सखाव को साथ में खिलत घलते मिटी की डिलाता ली सखाव ने मना की लेकिन ही माने नहीं सखाव ने मैया से सितायत कर दी आज मैया लाला मिटी खा रहा है अभी तक मखन चोरी-चोरी तरी खाता था मिटी खाना शुरू कर दिया मैया तो सिधा लठिया लेकर आई और सिधा कन्या की कान को पकड़े अपवित्रत तुमने आज मिटी खाई इतने में कृष्ण डर गए मैया नाहम भक्सीत वानंबो सर्वे मिठ्या भी संसिनम मैया मैंने मिटी नहीं खाई यह स यह सखांच लोग आपना घर से चोड़ी चोली करके मैं रभी यह लड़ों को चोड़ी लाते तेरे नहीं पता मैं चोरी का चींज खाता है यह earned मैरे-क क्षा तरह। तू क्या करता है नहीं करता हैं पॉले यह मेरे यह मेरे लज़िक किया मैंने खाया नहीं यह तो समझ में जा करके चुगली कर देगा हमारा मैया को पास में और में चुगली करने से पहले यह चुगली कर दिए मेरे नाम पर लेकिन भाइया को बता कनिया बड़ा नटकट है कृष्ण सोच रहे थे अगर मैं बोल दू मेरे मुँँ खोल करके देख लो वो सकता है मैया मेरे को छोड़ देगी कृष्ण को बले मैया मेरे मुँँ को खोल करके देखे हैं मैया तो एक धंकी लगाई मुँँ खोल में देखना चाहता हूं इतने में कृष्ण का मुँँ खुल गया और इतनी छोट प्रिसी मुह में उनने अनंत गडिविश्व ब्रह्मांड को उनने दिखा दी कितने ग्रहा निक्रत्र सुर्ज्य चंद्र तारका मैया खुद को वही छोटा सामूह तुछे यहाँ पर देखो कृष्ण ने मिटी खाय थे कि नहीं बताओ मिटी खाय देना लेकिन यहाँ पर कृष्ण जूट गई से बले मैंने मिटी नहीं घाये दुनिया बोलेगा, क्या क्रिश्ना अगर जूट बोल तो कोई दोस नहीं, अगर हम भी जूट बोले कोई दोस है, दुनिया बोल सकते हैं, इसलिए स्री बलवाचार्जे कहते हैं, देखो भगवान को भी जूट नहीं बोलते हैं, इसलिए भगवान को बताया सत्यां ब्रत्थम सत्या परामत्रि सत्या भगवान को 13 सी करड़ देवता करें जो पहले भी सत्या अभी भी सत्या जो सनातने भगवान कभी जूट नहीं बोलते हैं जूट नहीं बोलते स्रिव अचार्जय उन्हें दो उधार दे करके समझाई वह खाना किसको कहते हैं जब हमसे कोई चीज अलग हो तब उसको खाना कहते हैं इसलिए कृष्ण ने मूँ खोल करके दिखा दिया मैया मैंने कब स्मिट्टी खाई यह विश्व ब्रम्हान को हम अलग कर देंगे उसका अर्था अफ्ट होटा हैं जहीं जिसे नहां अलग सभ्ण कर दिया ना हो गया मैंने मृट्री नहीं कहाई जब यह सब्दों को एक कर देते हैं वह होता रह्म ना हम का मतब्वाध तक माया तू मिटी का बात क्या करती हो उसलिए भगवां को चूठ नहीं बोलते प्रशन है भगवान यह ब्रज रज को खाए की कारण किया है बले कारणे जो ब्रज रज है ये कोई साधान बस्तु नहीं जिस ब्रज रज को पाने के लिए ब्रह्मा जब ब्रज में आए और ब्रज बासियों की महिमा को देखा ब्रह्मा भी कहते हैं बले तद भोरी भाग्यमिह जन्मम किम अटब्याम जद गोकुला पी कथमा अंगरी राजोवी से कम ब्रणा जी कहते हैं कम मेरे इस सवभाग होगा ब्रज के बाहर जो छोटे जाती के लोग रहते हैं अगर उनको घर को सामने पत्थर जन्म हो जाए ना मैं आपना जीवन को में धन्य मानगी जब उद्धव जी आई ब्रज में जब ब्रजवासियों की महिमा देखा उद्धव जी कहते हैं आसा महचर्न रेनों जुसां महंग स्यां ब्रिंदा बने कि मपी गोल मलतो सदिनां देखो उद्धवज क्या रहे हैं बले हे ब्रभु मेरा किया कभी ऐसे सोभाग्य होगा बले कौन सा सोभाग्य ब्रेज में मेरा घास रूप में जन्डम हो जाए घास रूप में क्यूं जन्म लेना चाहते हो ब्रजवासी जब चलते हुए जाएंगे अगर घास बना मेरे को मिले गा उनने बलता बंड के लिए चाहते हैं कियूँ पढ़े प्रमद ancा मदण लिला कंदरि खुद्वांच कंजों कंजों में लिला करेंगे थे एगर में ड़ता बन करेंक्त रहूंगा तो मेरें कोद्रसन मिल जाएगा वह और लई बिखरूप में जन्म लेना च इसने जो जो ब्रेज में आए रसखान क्या कहते हैं ब्रेज में आ करके दो चीजी तक ग्रहन करनी चाहिए दो चीजी किया है रमण रेती ले तो नहीं कियो ना जमुना पान ये दो चीजी ज़रू करनी चाहिए रमण रेती में जहां करके लवट भोड़ खानी चाहिए और जमुना में आच्वन लेजिदी चाहे तभी ये ब्रेज की महिमा को हम संबल सकते हैं इसलिए आज भगवान स्वयम ये ब्रेजरज को ठागुरजी खा करके ब्रेजरज की ठागुरज ने महिमा दिखाए ब्लसी ब्रतावन नभी आलिकी जै जै स्री राद हुए जै जै स्रीरादे एक दिन कृष्णा ने देखा जब मैया जसुदा को कृष्णा गोद में बैठा करके दूद बिलाती हैं उनको दही खिलाती हैं ब्रज के जितने सब गोपियों का मन में इच्छा होती हैं क्या कृष्णा कभी मेरे घर में आएंगे मैं भी कभी कृष्णा को बैठा करके दोद में मक्षन विसरी दही खिला पाऊंगे अब इनकी भावना को समस्त हुए एक दिन कृष्णा सखाओं को बुलाए बहले सखाओं हम चोरी करेंगे बहले चोरी गंधावाद बहले पैसा रुपिया पैसा नहीं खाने पिली का हम चो चोरी करने से पहले आपना घर में चोरी करके मैं देख लेता हूं मैं पकड में आता हूं कि नहीं एक दिन मैया को नजर को बचात हुए चोरी कर रहे लेकिन नंदवाबा का जो घर है समी हीरे जवारात से बनी हुई है जो पिलर है वो मनी पिलर है अभी कृष्ण का उमर त पढ़ा कृष्ण को एच लगा मानों मेरे घर में मेरे जैसे कोई एक भालक आ करके यह मखन चोड़ी कर रहा है यह देख लिया मैया को बोल देगा इसको दोस्त बना देता हूं कैसे बनाओं कुछ खिला को खाओ कृष्ण मखन निकाले देख मैया तू भी खा और में भी खात हूं लेकिन मैया को भोलना नहीं नगा चोर चोर मौसर भाई वो परच्छाई भी यही बात बोला तू भी खा में भी खाता हूं बोलना नहीं कृष्ण भले तू मेरे घर में आ करके मेरे को बोल रहे हो परच्छाई भी वही बोला कृष्ण तो परच्छाई से लड़ाय कर करना शुरबर मएक्पा Rights Max निक क्षे इसका अभरा है करें हो जान हो कृष्ण ने देख लिया कि इतने में कृष्ण च्छलांग लगाए और जो पिलर था ना इसको पगड़ लिए मैया मैया हमारी घर में जो चोर भूस आयों है बहुत कहां पर भली खंबे को अंदर में देखो कितने यह भूला वाला है लाला यह बताओ घर में तो चोर आ गया लेकिन तेरे हाथ में मखन क पहिना दी थी ना वो गरम हो गया था मैंने मखन में डाल करके थंडा कर रहा था यह बहुत कहां से आया जाले बाए यह बाकर सभी बहुत कि चिटी को वो चिट्टी को हटाने के लिए गए तो मुह में मखन लग गई मैया वली लाला तु मेरा आकला लाला है जो कोछो करती हूँ तेले लिए ही करती हूँ पर इसम चोरी करने का क्या जरूरत है कृष्ण देखा जीवन में पहला बार चोरी क्या पगड़ा गई लगता है जीदे गवार में पगड़ा हूँ एक दिने क्रिष्णा किसी गोपी को घर में ऐसे ही मखन चोरी करने के लिए पहुचे वो गोपी पहले से ही कोड़े में चुपचा बैटी हुई थी बल आज कनिया को मैं बांध करके रखोंगी क्रिष्णा आगे पिछे देखे देखे कोई नहीं जैसे बिल्ली दिरे दिरे चलती है इसे जा करके क्रिष्णा मखन खाना शुरू कर दी वो गोपी देखा ये खाले फैर्त में पकड़ोंगी जब क्रिष्णा खा लिए वो पी जट पकड़ लिए कहां जाओगे आज तरे को में घर में बांध करके रखोंगी ये खंपे को पर हाथ रख क्रिष्णा जब हाथ रखे अपना जो रीबन होता है न चोटी से निकाली और जो भगवान को बांधने के लिए जाए भगवान हैं कि हाथ मखने से बीज्यादा को मले वह बंधने और किया मेरे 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 सिख रहे मने खंबे गाथ रखा आप आप प्रेम रजमे में बांध देता हूँ, बहुत कनिया खोल दे, बहुत की नहीं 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 को सिखा, नहीं बांधना है सिखा, किष्णा अंगुटा ज्या भाग गये क्रिश्वास, तो असे बखचो भगवा निगी है, एई सही ब्रजमें, बहुत जा गया खिए, आज मैं देखूँगी कैसी क्रिश्वास में न्युक्त जो केसे मोफिता है, क्रिश्वास में चरी खरहूं गई, कृष्ण बोले मैं किसी सुभा का मैं मैं जा रहा था तुमने मेरे को बीच में टोग गये बोले तेरे सारे नारी अख्यर में जानते हूँ कहा जाते हो जा करते हो कर अगर अगर असी गली में आया ना सिद्धा पकड़े प्यावास ले जाओंगी अभी तो प्रिष्ण दूसरे दीन उसी गली में ही आना छोड़ दिया एक प्रहर हो गया दो प्रहर हो गया तीर प्रहर हो गया लेकिन वो मकून गुपियां आ गयी मैया जासदाजी की घर में और जूट-बुटका बाहा बनार के वंगिया लगता है हमें ये गुल छोड़ कर दो दो अगएने का अपे ल हो गली अतला की को प्रहुतक नास्न रसस ची का वपनेे मैं वा को सुझाओ टनार स भॉबुप को दो को कि आखको प्रह़एने टो-इड़ ये मैं चानार सासभंदाल हो दो टोड़ को गोविंद जय जय गोफाले जय जय गोफाले जय जय गोविंद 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 जय हितने में गोपीयां धूनड मया घर में गई और जुट मूटा बाना बना मेना करके बले मैया लेचा आके में हमें गोकल चोड़े और पेरना पड़ेगा क्यों चौटि द्योट मेरे घर में मकhtने चोलि अगरी करता है देखो मेरे लाला अंधग गर्था है अंदगार घर में अरशाерм पर माईया फर जो भी कर देखिने आ अंदर में प्रवेस्ट करते हैं आपनियां उजला हो जाता है वह उतार देती हूं तेरी सोगहाँ बतलाओ फेर तेरे लाला की जो नख है वह नख में इतने प्रटास है वह उसी सही आपना घर उजला उजला हो जाता है जो नहीं तेरे लाला को परमात्मा ने इतने दिमाग बनादार बनाया वह आपनियां बना लेता है कैसे दाव हो या थोड़ी सी मोटे नीचे बैठा लेता है उसको उपर मदुवंगल उसको उपर में स्रिताम और खूद चड़ जाता है उसको उपर में अगर हाथ गया तो गया अगर नहीं गया न एक दंडे रहते हैं और मटकी में मार करके खोड़ देते हैं और एक नमोए पठायो तुन भाईया मोरी मैने मार करने खायो कुष्णाई आए तैने मातने थाल। यह सुर्दास का भजन है, कृष्णा अद्भूत एक जाम बुल दियेगी। बले तु यह बता। भोर भयो गई अनको पाचे मदुवनमोय पठायो। चारी प्रहर बंसिवट भैटे को सांद पड़िगायो। बहाद पीन गया चाया, रात भर तरी गोद में सोया। बताओ मैया, मिक मखन जोरीगी। तैने में बालग बहिया। निकल छोटो, काहीं भी दिची के पायो। मैं इतना छोटा सा बालग। काँच को बने दे मखन दई। बताँ में हाथे सेया। काद भी देया। कि इतने में मैया ले मुहां जो मखन लगाता है। बले मैया ये सक्था लोगों तो मखन दई। स्री मखन चोर भगवादी की जय जय स्री रारे आस्या। देखो भगवाद ने ये मखन चोर कियों की। ये मखन चोर का तादपज क्या है। संतों ने बड़ी सुंदर एक्जाम पूल देगर के समझाए। अब अगर में मखन बनाते हो। कौन-कौन मखन बनाते हो। हाथ उठावतों। समसम घर में मखन बनाते हो। उन्हेंने बड़ी अनुठा एक्जाम पूल दिया। जय से मखन बनाने के लिए सबसे पहले क्या करो। पहले दूद लाओ। तो दूद को गर्म करो। दूद को गर्म करने का मतलब गया है। जब किसी साधक के हिर्दय में भगवत प्राप्ति की उतकन ठाए। कम ठाकुरुजी मिले गें। कम ठाकुरुजी मुझे मिले xenon कि यही यह दूद को गर्म करना है। अम जम हिर्दय के भगवत-प्राप्ति को उतकन ठाएं डगेगी। फिर भगवत इच्छा से उसको सद धुरुप प्राप्ति होती हैं जैसे धुरुबजी का कथा हम लोग सुने होंगे धुरुबजी भगवत प्राप्ति के लिए गए जब वो ब्याकुल होए ठाकुरु कम मिले ठाकुरु कम मिले ठाकुरी कम मिले भगवत इच्छा से श्री नारद जी को ठाकुर जी भेशते हैं वह लें नारद जी जाओ तुम जा करके धुरुवजी को मंतर दे करके आओ लिए इसे नहीं पहले परिख्या करना ठोग करके अश्यतर से परिख्या करना परिख्या करके मंतर देना फिर नारद जा करके उनको बड़ी ठोग पीट करके परिख्या करते हैं यह कोई भजन करने के तरी उमर है जब घरने जाओ पिता तरे को ठोल रहे हैं धुरुबज ने पुछा आप कौन हो बने नारद हो पर लगता है आप कोई डुबलिकेट नारद हो बले क्यों मैंने सुना है नारद जी सब को भजन की उपदस देते हैं लेक पुर्ण बिश्वास हो गया है ठाकुर जी हमें जरूर मिलेंगे ठाकुर हमें जरूर मिलेंगे वलेकियों कर सास्तर कहता है बले बिनोगोरो भाबा नेधितारा इनकोई बिनोगोरो भाबा नेधितारा इनकोई बिनोगोरो भाबा नेधितारा इनकोई आजो बीरेंची सा कारसा होई बिनोगोरो भाबा नेधितारा इनकोई बिनोगोरो भाबा नेधितारा इनकोई प्रुबज ने कहा जब तक जिवन में कोई सदगुरु नहीं मिलता है तब तक जीव भवसागर से पार नहीं हो सकता है वो ब्रह्मा संकर्जी के बराबर क्यों नहीं हो जाए आपको भक्ता में सिरोमनी आवो भरवान की संस्या प्यार भक्ता आवो जब आपसे मेरी मुलाकात हो गई मेरेको दिड़ विश्वास हो गया आतुर जी मेरेको जड़ भिलेंगो यजले सास्तर कहते हैं कृष्ण स्वयम कहते हैं अगर कोई डाइरेक्ट में भक्ती करणा है डाइरेक्ट मेरी कोई भुजा सेवा करता है भगवान कहते हैं भईया में कोई ग्यार्ट नहीं दे सकता तू मेरे को पाओगी लेकिन अगर मेरी कोई सुद्ध भक्तों का अगर कोई सिवा करता है भगवान कहते हैं मैं ग्यार्ट दे सकता हूँ वो एक दिन मेरे को पाएगा ही एक दिन पाएगा इसनि जब दूद गर्म हो गया फिर गर्म हो जाए तो फिर क्या तर उसमें जमन डालते हैं बले भईया ये जमन क्या है बले ये जमन है भगवत मंत्र ये भगवान की ना रूपी मंत्रत जीन को प्राप्त करनी चाहिए इसलिए सद्गुर्व को द्वारा उनने भाकुरुजी की मंत्र को प्राप्त करते हैं लेकि सास्त्र में बताया देखो बलना गुरु कर जान के और पानी पियो पानी पियो चान के गुरु तो करनी चाहिए लेकिन जान करके करनी चाहिए इसलिए भागवत में बताया गुरु जी की तीन लखण होनी चाहिए तब भी कोई गुरु बन सकता नहीं तो गुरु बन नहीं सकता है देखो ये का दसकंदमी जब नेमी महराज प्रशन करते हैं अगर ये माया से उतिर्न होने के लिए उपाय किया है ये माया बड़ी ठगीनी है अगर माया से कोई परपार जना चाहे उसका उपाय किया तो एका दसकंदमी इस लोग है तस्मात गुरुम प्रपदेत जिक्यासो उस्रेय उतमम साथे परेच निसनातम ब्रह्मनी उपसमास्रयम ये कह रहे हैं बले गुरुजी की चर्ण में सहना लत होनी चाहिए बले गुरुजी का क्या लख्षण है बले इनका पहला लख्षण है जो सारे सांस्त्र को जो जानता है क्योंकि अगर सारे सांस्त्र को अगर ज्यान नहीं हो बहुतुआ को मैंने में जो संका हैं, वो संका हों को संद्धेखन को दुर नहीं कर सकता, इसलिए सारे सांसर जाननी चाहिए, तर यही क्या सब कुछ भले नहीं, कि भड़ा पंडित बहुत चाहिए याद करके बैटे, घूर बने जाएंगे बहुतुअ कि भले नहीं, बहुत दूसरा जो लख्यण है उनका जो अंदर का जो लख्यण है भगवत भक्ती जुपतो होनी चाहिए भगवत अनुहती संपर्न होनी चाहिए नहीं तो गुरु नहीं बन सकते हैं इसलिए एस नहीं कि बहुत दूसरों को उपदे सकते हैं कि पंडित हैं लेकिन स्वयं भजन चब्वीश घंटा में चब्वीश घंटा ये कितने घंटा प्रभु की भज़न और प्रभु की भग करते हैं ना केवल हमें उपदे से केवल प्रदान करते हैं उनका उतनब में भगती जुपता और भगवता नुभुती संपर्ण होनी चाहिए ये दूसरा गोण गोण क्या है ये माया संसार से उपर होनी चाहिए बताव द्धू ये गोव मतलब होता है अंधकार और रू मतलब होता है दिब आलोग हमारी अग्यान रुपी अंधकार से निकाल करके हमे जो प्रभु की दिब आलोग को देखा दिए गूरु है इसलिए तिसरा गुण क्या होनी चाहिए ये संसार की जो माया से उनको उपर होनी चाहिए बहुत उपर क्यों होनी चाहिए एक उधार न दिया जैसे दो बेक्ति कुए में गिरे हुए अब एक बेक्ति दुसरे को बोलता है भाईया मेरे को कुईस राहर निकाल दो भाईया कौन किस्तों निकालेगा तुम भी दोनों ही तो कुवर में पढ़ी हुए हो हाँ, वही बेक्तित की निकाल सकता है जो कुईस cayow अगर वह हमें रसी फैंके वह रसी को हम पकड़े प्रेश वा हमें फेजम करें की उपर ले जाएगा, इसलिए बताए जो गुरुदेव, यह माई की बवस्तों से उपर होनी चाहिए, अगर हम जिसको गुरूब रहने किये, हमरा भी बीबी, उसका भी बीबी, हमरा भी बेटा, उसका भी बेटा, हमरा भी दुनिया दरी, उसक धियाम वाह फसा हुआ होगा फैर भाहिया वह हमें केसे माया से निकथा वह सब्सहा वा हुआ कलंक सब्सक्राइब तब ही ता हम reden प्रभू का परास में ले जाना और उसकी गुरु परमपरा होनी चाहिए त्ब ही वो हमारी गुरु बन सकते हैं इसलिए हागवत में यह तीन चीज बुझ की लख션 बताए must के दूसमें जमन डालना जमन मतलव ताएं जब उतकंठा हर्देर हो लेकिन अगर वो निश्कपट रूप में उतकंठा अगर हो तो ठाकूर बेवस्ता करते हैं जैसे नाराग जी को भेजा बिदे जाओ तुम नहीं जाओ उसको ठाकूर जीब जेंगे अभी जमन डाल जिए बन गिया तो फ्ञारनी चाहिए उसको मंतन करो उस मन्थ में करो बलो या मन्थ में करना मतलब कि याद को ध्यार दिगर सुनो ये महत्वपुर्ण चीज है गूरु जी से हरिनाम ले लिया गले में कंटी दे लिया माला ले लिया अगर उसको जब अगर हम नहीं करेंगी वह याँ फिर उधार कही से होगा फिर हमारी उधार के से होगा उधार में जया जैसे आप यहां से बंबे जाना चाहरे हो एक टिकेट आपनी बनाया अगर ये टिकेट को पकेट में अगर रख लोगे कि आप बंबे पहुँच जाओगी आप नहीं पहुच जबाओगी इसलिए आपको रेल उए स्टेसन में जाना पड़ीगा आपको अपना कोज देख करें के उपना सीट में बैचना पड़ीगा फिर गोबिंदे जय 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 गोपाले जय जय गोपाले गोबिंदे जय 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 राधाले जय जय गोपाले आ इसको कहते हैं मन्थन का मतलब होता है साधर हमें साधर करनी चाहिए देखो ध्यान देखर सुना जब गुरुज से हम कोई माला लेते हैं वो माला नहीं ठाकुर स्वयम हमारा पस में आए क्योंकि भगवान कली जिग में अपना नाम रूप में ठाकुर जी आए हरी से बड़ा हरी का नाम वो गुरुज से माला नहीं दिये हमें हमें स्वयम ठाकुर जी को हमें दिये हमें क्या करना चाहिए ठाकुर जी को सेवा करनी चाहिए ठाकुर जी को पूजा करनी चाहिए कली जिग में भगवान नाम रूप में आए जब हम गुरुजी से नाम ग्रहने किया, रोज हरिनाम खाने से पहले, नाहा धो करके ठाकुर को सामने थोड़ी समय बैठे, बैठे करके जो माला हमने लिए हैं, माला को कुछ नियां करो, माला करो, माला करके फिर भोजन करनी चाहिए, देखो हमारी संपधाय में एक बहुत बड़े संतों हुए, जो दीन में तिन तिन लाग हरिनाम करते थे, तिन लाग हरिनाम करते थे, जब लिए कि अंती में समय आया, अभी सरीरी छोड़ने वाले, बिस्तरा में लेट हुए, चैतन्य महा पहुँ रोज ठाकुर का प्रसाद ला करके देटे थे, बले बावा प् प्रसाद ग्रान नहीं कर सकता, बले कियों, बले आज मेंने तिन लाग जो मला करता था, पूरी नहीं हुआ, अहां प्रभु बले तुमने जिन्दे के वर तिन तिन लाग हरिनाम कर दिया, अभी रिधा हो गए, उतरा कमत करो, देख ओ संत क्या कहते हैं, बले प्रभु जी, मेरा सरीर तो चंगा है, मेरे सरीर तो सुषता है, बले बाबा, जो मन है ना, ये बड़ा असुषता है, ये मन बड़ा असुषता है, मतलब क्या है, सरीर तो हमारा बढ़िया रहता है, ये जो मन है ना, ये सबसे बड़ा गंधा, ये बड़ा दुषता है, किसे साधी के लि कि लिए बढ़ने की मात करो ना मंन कितने बहाना वाजीotalता है इसलिए हमारे घुरू जी का बड़े गुरू जी जो संपुर्लब विश्वं में जो सनाधान धर्म उप्रचार की वह कहते थे वह Atlacosa सब्सक्राइब अपना जुत्ति लो अपना जुत्ति लेकर अपना मन को सवारब पिटो मतलब क्या यह मैंन को समझाओ बेटा दीन भर प्रव का भजन करना नाम करना गंधी चीज बोलना नहीं कभी किसको कश्टन नहीं दना समय मिलत नहीं टीवी खोल कर बैटी गए उल्टा पुल्टा फिलिम देख रही है गंधी गंधी बाद दुसरे की बुराई चर्चा चुगली बेटा यह नहीं करना समय मिले तो यह जीवन अन्मोल है यह मानव सरील नहीं यह कोई निरू हीरे ठाकुरजी दिये चौरासी लख्या जन्म को बाद में ठाकुरजी एक बार ही यह मानव सरील देते यह बारम बार यह जीवन नहीं मिलती है इसलिए भगवान कहते हैं यह मानव सरील नहीं यह मुक्ति की दरवाजा पर हम खड़े हुए हैं इसी जीवन में ही प्रभो की भक्ति कर सकते और किस जीवन में भक्ति नहीं होएगी यह मन को यह चीज़ी समझाओ है वो समझाओ इसलिए वह मंधन मदब होता है क्या करनी चाहिए हमें साधन करनी चाहिए और रोज नियम परफवकुट माला करनी चाहिए तक हमेरी गुरुजी कहते थे जैसे यह लाइट जंतिया चलती है हम उसकी बील भरते की नहीं हम उसका हम बील भरते हैं अगर दो चारी महिन अगर बील नहीं भर तो क्या होगा घर का लाइन कट जाए लेकिन इसने दीन में इतना बड़ा लाइट जो हमें दे दिया जिसने यह हवा पानी दिया हमें जिसने हमें यह मानव सरीर दिया इसलिए स देखो, अब ड़ाने के लिए थोड़ी से समय हमे निकालनी चाहिए देखो, अब धोड़ी से ददमन सुनाता हूँ अब ध्यान देखने देख्रें सुना Hare Krishna, एक वार हाथ उठा गरे बोलो बोलो, Hare Krishna, Hare Krishna बढ़िए आप जब बढ़िए कृष्ण कृष्ण हरे राम हरे राम राम हरे राम राम हरे राम एक समय एक वेक्ति के हाड आतात्य हो गया वो करुडपती था अभी उसको हस्पिटाल में भरती कर दी गई जब उसकी अफरेशन हो गई उसका बील बने गया चार लात रुपिया कितना बील बना उसकी चार लात अभी डक्टर ने उसको बील पकड़वा दिया अभी वो बील को देख करके तो रोना सुरू कर दिया डक्टर ने कहा भया तू क्यूं रो रहे हो बढ़िया से अफरेशन और जोर जोर से रोना सुरू कर दिये फैर क्यों रो रहे हो एक लाख रुप्या कम कर दिया ना देखो वो क्या कराएं यह चीज़ को ध्यान देखर सुनो करते मेरे उमर हो गई खोबसुन लेंन कि कि जन्म से लेंखरिके अभी तक जिसें यहार को चला रहा है था रोदे को उसने एक पैसा भी अभी तक उसने बील मेरे को नहीं मागा लेकिन तुमने एक घंटा उपरसों किया तो कितना तुमने बील बना दि चार लाप तुमने बील बना दी अगर वो अगर हमें से बील बागे ना पर मैं कांगाल बन जाओंगा इसी जगत में कोई गर 100 रुपिया देते ना जिंदे के भार उसको याद रहते हैं लेकिन जिसने हमें यह जीवा देते दिया जिसने हमें एक दिने पर कितनी चल सकती तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं बताओ कुछ करनी चाहिए कि नहीं क्या करनी चाहिए उसकी नाम जब करनी चाहिए इसलिए कहती है मन्थन करना मतलब क्या है मन्थन का मतलब होता है हमें साधन करनी चाहिए गुरुजी तो हमें माला दे दी अगर माला लटका करके जहांता रख लेंगे पर हम क्या प्रभु को पास में को जाहिए इसलिए क्या करो महा प्रभु कहते हैं ही चैतनमहा प्रभु कहते हैं एक बार हाथ धागरी गोलो हरे खूरौए क्रिश्चाहरे क्रिश्चक्रिश्चाहरे क्रिश्च्राइफ रे हरे राम यर利 रामरा रमरा हरे ऐसलिए श्रीज श्रीज नम्हाप्रव कहते हैं मैंने तुम लोगों को प्रभु जी का नाम दिया है यह नाम को हर समय यह नाम को चलते उड़ते बैठते प्रभु का नाम जब करने चाहिए इसले इंजिन्ईयों ने महला लिए जैसे एले में मैंने कुछ भक्तों को देखा गले में तुलोशी की माला लिये थे लेकिन इस बार देखता हूँ माला है यही नहीं तिलग है यही नहीं माला जब नहीं कर रहे हैं पर हमें प्रभु की प्राफ्ति कैसे होई गिया ठीक है ना हाँ देखो हर साल आपको मैं एक श्टोरी सुनाता हूँ हाँ धी को श्टोरी में सुनाँगा आपको अब लोग ध्यान देखर सुनना ठीक है और मेरे को यह स्टोरी सुनाने के बादना मैं दो बार आपसे सुनगा मैं देखूँगा कोन इसको याद रखा है देखो जो टीचर है ना वो किसको स्टुडेंट नहीं बनाता है इसलिए मैं चाहता हूँ संपूर्ण यह हापुण में ऐसे भगवान की भक्ति घर घर में प्रभुजी भक्ति हो घर घर में ठागुरुजी का किरितन हो घर घर में सब के सब प्रभुजा भजन करे आपका घर में भी जा पर करके सूनाओ आपकी औरोसी परोसियों को भी ये कझा सुनाओ ठीक है न? इसलिए हर कझा को मन दें सुनाओ ध्यान लगा कर सुनाओ अभी मैं कथा सुनाओंगा बाद में आपसे ये कथा सुनाओंगा मैं इसी कथा से आप सोच नहीं सकते इतने लोगों को मैंने प्रहु की भुद्धी में लगाया ये लिए ये कथा को आप ध्यान देखे कर सुनाओ समझो ये जो साथी में कथा होईगी किसा Members को सबसे बड़ी राणी थी राजा उसको सबसे जyवन में रिधिक करता था और वो जी समय जो चीजी की मांग करती थी राजा उसको लाला करके देता था और उसको खुस रहता था राजा की जो दुसरी नंबर की राणी थी वो चार राणीयों में देखने में सबसे वो सुंदरी थी इसलिए राजा जब ये नगर भ्रमन करने जाता था वो राणी को बड़ा सुंदर सुंदर कर लेता था और उसको रहत में बैठा लेता था और ये दुनिया को दिखाय करता था देखो ये राणी मेरी कितने सुंदरी है अभी राजा की जो तिसरी नंबर की राणी थी मिठी मिठी बना वना करकी ये बात को बोल ते थी इसलसे राजा जब अपना राज महल में आते थे वो रानी को पास में बैठción करके उसकी मिठी मिठी बात को सुनते थे और मन की बात और किसी को नहीं बोलते थे ये मन की बात केवल उनने ये तिसरी नमबर राणी को ये मन की बात बोलते थे राजा की जो चोधी नमबर की राणी थी, है तो बड़ी प्यारी, लेकिन राजा जब से उसको घर में साधी करके लाए, तब से उसको साथ मुन ने कोई मतलब नहीं रखा, कभी उसे भूल सभी पुछा नहीं, तेरे पास में सारी साबुन तेल है की नहीं, वो सोच रहे थी बेकार किसी घर की यह कोई काम की नहीं, कचड़ जैसे प्रेंक रखी थी, अभी राजा की अंती में समय आया, संसार छोड़ कर जाए था, राजा ने सुचा, मैं तो चारी-चारी पत्निया हैं, इन से मैं प्रश्न करता हूं, कोन राणी मेरे साथ में कितना दूर तक जाई उनने संसे बड़ी राणी से पुछा, संसे बड़ी राणी कोन थी? कि इन तूर्आ को लेगा समसे बढ़ी ढांडी कौन थी किसा बहुन है की इतने जलती घर भूल था कि इसको याद निसकरोगे हम चाहते ही कता को याद करके रखो रजा जिसको सबसे जादा प्रेम करता था और जिसको जी समय में वो जो चीज मांगा करती थी भाई राजा को कुछ इस भी क्यों करना नहीं पड़ जाए वह लाकर उसको देखर उसको खुश रखता था अभी उन्हेंने सबसे बड़ी राइनी से पुछा राणी तू मेरी साथ में चलोगी लेकिन वह सबसे ज़्यादा धोके देवाली ओनेगी तेरे साथ में एक अदम भी नहीं चलोगी तेर क्या थे कटिने राजा कुदा बड़ा दोख मिला झीवनमें जिसको सबसे ज़्यादा प्रेम कुछ था वहीं हमें दोका देदी अब राजा ने दूसरी राणी से पुछा, दूसरी राणी को थी? दूसरी राणी को थी? अरे बोलो दूसरी राणी को थी? सबसे जो सुंदरी थी राजा इसको स्रिंगार करके सारा दुनिया में दिखाया करता था देखो ये राणी मेरी कितने सुंदरी बोले तू किया करोगी चलोगी चलोगी क्या मैं देख रही हूं तू का मरोगी मैं दुसरे से साधी करने वाली हूं बोले भाईया दुसरे साधी क्यों करोगी देख मैं कितने सुन्दरी भाई भेत तो बड़ी मिल्क्यारी इसलिए तो मैं बोल रही हूं तुम मरते ही में दुसरे से साधी कर लूँगी राजा को और भी दुख मिला अब राजा ने तिसरी राणी से पुछा तिसरी राणी को थी? जिसी मिठा बात सुनकर खुस होता था और मन की बात जिसको बोलता था राणी तु साथ में चलोगी थोड़ी से अच्छी निकली बढ़े हां चलूंगी कि लेकिन दर्वा जाता चलूंगी बढ़े दर्वा चलना कोई चलना है अगर तुछ जादा बोलोगा ना मैं घर से चावितम दवा जासता कि आगे बढ़ सकती हूं लेकिन उसको आगे तेरे साथ मनें जाओंगी बलो चार कदम कोई चलना रहेते हैं या तुम भी किसी काम की नियुक्तार हो अभी चौधिरानी आ रही चौधिरानी कौन थी राजा जिसको जीवर में सबसे जाता नेगलेटर रखाता है विस बेकार किसी काम की नहीं कच्ड़ जैसे भेग रखाता लेकिन उन्हें चौधी राणी से पुछा साथ में चलोगी वही राणी तयार हुई राजा तेरे कमें दील से बहुत प्रेम करती हूं लेकिन दुख की बात यह है तुमने एक बार मेरे तरफ में जांक करके नहीं देखा कभी तुमने यह भी नहीं पुछा तेरे पास में सारी साबून तेल है कि नहीं तुमने जो कुछ हो किया मेरे लिए किया है नहीं दील से में तरे को प्रेम करती हूं तरे साथ साथ में चलोगी सुखी में सुखी और दुखी में दुखी रहोगी बिना खाने खाये पिये तरकम में खाना के लिए राजा को तो बड़ास्टर लगा भईया जिनके भी जिन्देग वर किया वो तो जाने के लिए तैयारी और जिसके कुछी भी नहीं किया वो ही जाने के लिए तैयारी हुई हाँ देख अभी जिसको हम सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं, वो जिस चीज की मां करती है ना, भले हमें कुछ क्यों करना नहीं बड़े, चोरी, गुंडा गिर्दी, जूट, बेहिमानी की क्यों करना नहीं बड़े, हम लाला कर उसको देखर कुछ करते हैं, कि तो भया समसे बड़ी जा नहीं कौन हैं, कौन हैं समसे बड़ी जाड़ी, तभी हमारी सरीर है, जिसको जीवन में समसे ज़्यादा प्रेम करते हैं, वो सरीर हमें जिस समय जो चीज की मां करती है, बोले गोल कप्र खाओगे, बोले चलो खिला करके आईए, बोले प्यूट की परफले में चलो, चलो तरे को सजा करके लाएका बोले सिनेमा देखने था लौश दिझा करके लाएक आपժड़ा पहिनो पहिनो चलो तरफ को ले जाते हैं ऐसे कपड़ा तरह को देखना इस शरी हमित जी समय में जो चेजिकी माहं करती है हम उसको कि इच्छा हम कुरी करते हैं अंतिकी समय आया, सरीनी से उच्छा, भईया साथ में चलोगे, साथ में चलोगे, कद जब हंसा अकेला उड़ू जाएगा, खाली बिंजरा पड़ा रह जाएगा, ये सरी से जब परमात्मा चली जाती है, जिसी सरीनी को हम इतने प्यार, इतने चबन प्रास घाए, जी में ले जाती है, ये सरीर, आत्मा जब चली जाती है, ये सरीर, जहां के तहाँ, पड़ि रह जाती है, ये सरीर हमारी साथ में जाती है, ये सब से पहले हैं, धोका दे दी, अब दूसरी नमबर को थी? जो सबसे जो सुंदरी सबसे जो सुंदरी राजा जिसको दुनिया में सब को दिखा करते देखो ये राणी मेरी कितने प्यारी है जब राजा दूसरे पत्री से पुछा तू साथ में चलोगी वो क्या कहती है कि देख रहे तू कम मरोगे मैं दुसरे से साथी करोगी, इसका मतलब क्या है, कद यह समसे सुनदरी को रहे हैं, के था ना बाप बढ़ाना भाईया, समसे बढ़ा रुपया, यह पैसा समसे सुनदरी, आपको पता होगा पैसा के लिए हम कितने कष्ट करते हैं, हम पैसा ले कितने कर्ष्ट करते हैं पैसा होगा तम तो बढ़िया कपना पहिनेंगे बढ़िया दुकान मकान बनाएंगे हैं पैसा होगा सब कुछ काम करते हैं यह पैसा की कमाल पैसा से पूछे बहिया साथ में चलोगी करते बहिया मैं तो देख रहे हूं तुम मरोगे मैं दुसरे से साधी करोगी, तातपरज क्या है, कि तब बैच्चों का सबसे पहले नजर रहती है, पिता जी कितने प्रपड़ी, दुकान, मकान, कितना कहां पर है, सबसे पहले उनका नजर वही पर रहती है, और ये सरीरी छुडते ही, जहट ये दुसरों का नाम पर ट्रांस्पर हो जाता है, इसलिए कहते हैं, मैं दुसरे से साधी कर लूँगी, तेरे साथ में चलने वाले नहीं हो, इसलिए वो दुसरे को साथ, मैं साधी कर ली चली गई, वो चली गई, लेकिन जब हम इसको कहते हैं, भाईया थोड़ी से भजन कर लो, बहुत समय कहा हैं, भजन करने के लिए, बहुत क्यों, बहुत पैसा कमान हैं ना, बच्चों के लिए थोड़ा पैसा रख करके जाने चाहिए, देखो, हमारे गुरु जी कहते थे, भाईया अब पैसा मत रखारो, मना करते देखो, बच्चा अगर बोनार होगा, तो वो कमा ही लेगा, वो कमा ही लेगा, लेकिन जिसकी पीता ने तिने पैसा बच्चों के लिए रख करे, वो बच्चा उतना ही बिगडता हुआ मिला, उतना ही सारा पिना उतना ही जिवा कलना, स्मोकिंग करना उतना ही बरवाद हो, पैसा थो उसने कमाया नहीं, पता नहीं पिता ने कितने अश्ट करें, कमा करें गएं, इसने एई से धन को कमाओ, जो इसी जिवन में भी आए और अगली जिवन में भी वो आए, शुला करते थे प्लियों को नहीं वलिए परिवार वादे जिनको साथ में सब्षेयर करते हैं मन की ऐस घुडते सुख्दू की बात करते हैं पहला नमबर आई पत्नी की से उच्फच साथ में जलोगी बना हाँ चलूँगी लेकिन दर्वाजटा टका चल सकती हों बिले दर्वागत चलोगे बल्ण हाँ बल्ण आगे बले आगे बोलोगा ना चारी कदम तो आगे बढ़ सकती हूं इस तरे में चल सकती अब यह वह वहाँ रहें परिवारवाल से पूचे चलोगे क्यूं नहीं तेरे लिए अर्थी सचाहिए बड़े सुन्दर और राम नाम सत्य करते हैं लेजाएंगे कहां तक लेजाओगा अछोगे समशान तक लेजाएंगे तैर वहीं पर मुखाग्य ने देखर के चला करके टाटा करते करते हुएं से हम वापस सकते हैं उसको आगे और नहीं चल सकते हैं अभी ध्यान देखर सुना जो चौधी राणी राजा जिसको जीवन में सबसे ज़्यादा नेगलेट करकर रखा था यह बेकार किसी काम की नहीं कचड़ जैसे प्रेंग कर दिया लेकिन जब अंतिमी समय में पुछाना वही केवल ज नाम है ठाकुर जी की नाम अगर किसको बोले भाईया थोड़ी से माला जब कर समय कहा है यह बेकार काम जिसका कोई काम धाम नहीं ना वहीं बैटिकर की माला हरे कृष्णा हरे कृष्णा जब करते हैं हमार तो बहुत सारी काम है लेकिन जब अन्ति में सह आये जब चार उत अब एक कोई नहीं जाना है इसले भागवत में बताया जीव मरने का बाद उस जब महराज सामने खड़े कर देखें उससे यह नहीं प्रश्ण करते हैं तुमने कितने दुकान मकान और कितने संतान जन्मदिय नहीं पूछते हैं उनको यह प्रश्ण करते हैं तुमको 14 लख्ष जीवन बाद में इस देवदुरल्हव सरी ने तुम यह काम का प्रवगी भजने में कितने लगाया प्रवगी तुमने भगति किसने की इसलिए उस्वामी तुलसित आजी कहते हैं आये थे हरी भजन को वोट न लगे कपास बले आये थे क्यों आये थे हरी भजन को लेकिन उल्टा काम में तुम लग पड़े जो काम करने आया थ ता उसको तो रग दिया भी जो नहीं करना आया था उसको बन आगे Date कि उसको तुमिने आगे कर दिए इस़ि को प्रशन यही करतें उसको कितने जीवानेrt ने भाजन की खाना भी ना सोना बताव को नहीं होगता हम अर्ञान जानुवर का जीवन में सुवरत एक साथ में 10-10-20 मिश्ट बच्चा जन्म दे रहा हैं वो एक महिना में पाल रहें कितना बच्चे को हमने पाल लिया खाने के लिए हमने कितने परिश्णम करते हैं में पीएश्री डक्टर इंजिनियर दस-दस नटा काम करके पैसा कमाते हैं यह मानव स catching नहीं यह साधन ठामों मक्सर करें ना पाइन जयी परल्लों को सवरह के दुरा सुन को ब्रभु सम्झा रहे हैं यह मानव सरीर 14 सिल दशी में लेग इसी जीव धिया करके तुम आरे पास में आ शक्त तो anlam़िये इसले मिरा कहती है पायो जी मैंने आप लोग भजन समझानते हों मिरा कहती है कि जिवन में वही मिला पायो जितने प्रहु का भजन किया वही मिला और जगे में समधी खवाई जनम जनम की पुंजी पाई जनम जनम की पुंजी पाई जग में सवई खोबायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो इसलिए यह भागवत का जो सार है वो ठाकुर जी की नाम है जब यह भागवत प्रारम वो हुई वो भगवान का नाम से सुरू और जो भागवत समा घो और पाब खर्म होगा और जीवन में इसलिए आप सब्सक्राइब नाम जब कीएगा सबरे नाहद हो करने थोड़ी समय प्रभु के लिए दो आप सवयंग देखना कितने समय प्रभु को सब्सक्राइब है नो इतने शांति मिलेगी कितने सांति मन को पिलेगी यांति म경 करता है दिक जसानतित इतना सांति उतना सुल नहीं कल्यान मंगल होगा ठीक है ना आप लोग को बताओं आप से मैं प्रश्न करता हूँ आप प्रभी किसको बोलो जोर से बोलो कोई वोल में रहे हैं हुआ चोथी वाली राइनी को समसे ज़्यादा प्रेम करनी आए नाम धन डेखो पहले आपको मैंने बतायाथा पहले मैंने आदो को इसी मेट बताया था जब सबसरी चैच्तन महाप्रभु का भक्तों लोगे निम्हात्र न दिय वह लेएाई बहुँए आज न हमारे घर में आपका भोजन आज से सारे पांस साल पहले लगपती स्वाधार नहीं जिसको घर में एक लाग सोने की मोहरोग तो दुखी हो गए प्रभु हमारे घर में सौ रुपिया भी नहीं सौ रुपिया मतलब एक सार स्वर्नों मोहर पर हमारे घर में क्या भोजन नहीं करोगे भगवान समझाया जानते हो असली लगपती को नहीं बले को नहीं बले रोजाना जो एक लाग ठाकुरुजी के नाम जब करते हैं इसलिए मिरा कहती हैं लेल कोई राम का प्यारा आबाज लगाओं गली-गली राम नाम के हीरे मोती में विकिरां गली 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 जिन जिन यह मूती लुटे वो सु मला माल हूये और माया के जो बने पुजितों। मन्दीर है जैसे खुब पैसा कमा उप्ते सब्सकिन कुछ नहीं होता लेकिन इपैसा क्यों कमा रहे हो थाकरजी विस्त सर Geo रोशे बडिया घर में घाना बनाओ क्यों खाना बनाते हो थाकरणी की भोग लगएगा घरको साब करो का साब कर दे हो भगवान की मंदिर को साब कर दे हैं बच्चे को प्यार करो क्यों यह बच्चा भगवान ने पचा लिया है यह ठाकुरुजी की संतान है यह बड़ा बन करके भक्जन करेगा भक्ति करेगा इसे हम बच्चे को इतने प्यार करते हैं हर चीज प्रभु की जोड दो इस जोड़म का इसाना की महीए लेकिने प्रभु की भोध की जोड़ोट नहीं। फिर हम गिर्राजी कथा सुनेंगे, देखो मेरे तरफ देखो मैंने आपको पहले बताया था, इसमें 108 होती है, इसमें 108 होती है, देखो मेरे तरफ देख लो, सब को सिखा देता हूं, यह जो अंगुल है उसको नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि यह गंधा है, यह सबसे पहले निकलता है, तरफ में देख लोगा, बल देना तरफ में देख लोगा, इसलिए यह गंधा अंगुल है, इसको हम इसे बाहर निकल कर रखते हैं, और यह बीजवाले अंगुल्म को उपर में माला तै, रख करके जैसे हरे नहीं माला लेजातो है, हरे 大य क्रिश्ना ofya रामा, ये एक बार भोल करके ना इसमें एक मुति सरता है और देखो जैसे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे सोलवार हो गया है सोलवार इसमें एक साथ राम होती अगर ये माला को हमने सोलवार कर लिया तो हो जाता है बच्ची सहगार अगर हमें चौशोटी माला कर लिया ना हो जाता है एक लाथ ये भगवान स्वयम कहते हैं बले एक लाख माला नहीं, आज तुम्हारी नाम पर बैंक में एक लाख रुप्या फ्रीक से दिखवज़ती होगी, यह भगवान सोयम कहते हैं, बले भई आज कितना मिलेगी, बले दीन दीन बड़ा सवाय, आज अगर एक लाख माला कियाना कल तुमको सवालाख मिलेगी, और चार दिन में दो लाख हो गया, यह धान इतने जल्दी बढ़ती हैं, और यही धानी अंतीम में आप मिलेगा, और शीवन में सांती सुखवी यही दानाव को देगा, ठीक है, यह माला लेगे, ले जा बजा माला, देखा सब को माला, आपको जब करने के लिए एक लिए माला अगर सबर आठ नौ बाजे आओगे हम जहां सामने रुका हों, फिर कुछ बोल करके, कुछ नियम बता करके, हमको हम माला देखे, उसको बांड दो, छोटे बैच्चों को मत दो, बढ़ों को दो, हरे कृष्णा, सब के सब आख बंद करके वैड़ी आईएगा, समझिएगा हम ब्रिंदावन में सरी, बांके विया हरी जी की चर्ने में हम एठे, इसी भावजे, आख बंद करते हुए, देखो, यह हरी नाम में तीन नाम है, अच्छा तरह से सुना, यह हरी नाम करने से क्या मिलेगा, देखो, अच्छा तरह से सुना, इसमें तीन नाम है, एक हरे, एक कृष्णा और एक राम, बले इसका मतलब क्या, हरे मतलब क्या, हरी का नाम से यह हरे हुआ, हरी मतलब है, हम कि भूलते ही चंचल मन एकाग्र हो जाता है असना मतलब होता है आनग देना बोले चंचल मन को जो आकाग्र करें और मन को जो आनग दें बिले राम मतलब सबका हृदय में जो रमन करे और जीवन में हमें जो आराम ब्रदान करे इसलिए इसमें तीरी नाम हैं यह हरी नाम करने से जीवन में आपको यह तीन चीज़ प्राफ्ट होगी आप स्वयम करके देख लिजिएगा भगवान की नाम से यह तीन चीज़ मिलती यह अपना जीवन में बालमी की जए से पापी अगर मरा मरा करते करते बालमी की हो सकता है अगर हम सिधा नाम करें तो क्या नहीं हो सकती है इसलिए सब करना कि जो माला जब करेंगे भगवान का नाम लेगे उसका सारे पाफ उड़ लेगी लेकन उड़ करके कहां जाएगी जो नहीं करेगा इसलिए सब के सब पिच्छे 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 पर साथ सात्मी करो आप देखना जाएगे से दस मेंट पासात मेंट लगेगी हम स्वयम देख लेजेगा कितने आनंद आपको मिलेगी कितने सांती आपको मिलेगी यह चीज यहीं पर ही आप पर खलेना ठीक है पर पर साथ मेंट बोलो सब के सब Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Hare, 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 Hare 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 ह्री रम नाम नारे हरी हरी राम ह्री राम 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 अरे राम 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 आरे अरे राम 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 आ čाज एड़स से है किर्शनक्र कि नुच्वाद इतर है कैसा does a अधन नहीं आ रहा है कि अभी लग रहाए गिरी राज मिलेगा ब्रजवासी तो फूस हो गए अभी जितने ब्रजवासी तो ब्रज में तिन संदर संदर खाना बताए चार तरगा चावल बनाय को पता है आप लो वुव यह सौख लाई गिस्ने बगर पकोड़की आव सौख नी करी जिसने पकोड़की राज मिले तो तरगे चुरमा लाय एक हसना और रोना हसना मतलब पतलर में रट्टे की और फिर नहीं गिरी राज बतो अभी से गंगा पानी में होनी चाहिए अगली वार से इंद्र की पुझा करेंगे इसलिए इसका नाम मानसी गंगा स्काग बगर्व अच्छी को परें सोय प्रकेट होगर की सारे व्रजवा से नसल कर रहें इतने में खूब गंगा पानी में सब स्नान किया गिरी राज गोवर्ण के उनने अभी से खर्वाय kepada और भाता क्छन लाए थे ना समटSYबता देती गुह पंगिते के संके आद करवा के उनने ठाकूर । देखो ध्याहन्तक्र सुनु भगवान सबसे पहले मतर घून से रहां मतर जाए नहीं नक्ळें-धोर मुह मंत्रों सबसे पहले ब्रह्मा जी को दिए नारध भ्यास को ब्यास मद्भाचार जीड़ ये सक्य जुग से धिरे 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 ये मंत्र ये गुरुब परम्परा गद्वरा ये सक्य जुग से चलते चलते आ रहे हैं मियम हैं je shidha. क्थे मंप्रों संप्राधार में जाओ जक तक इस מंत्र Johann भुलें कि नहीं भ़ुजब ने करते हैं इस लिये जो लोघ जो लोग को अगले बार कोई हरिनाम लिये दे जुन लोगने पहले अगर आब कि इचा अचा होई एक तका लाए कि इसी नत्र से ठाकरुजी की भोग लगे इससे मनतर से भगवान सयम श्रीगिराज भुपर ने हाथ रटे के उन्हें जो ने भोग लगा या थाकुछी को इतने में देखा सक्षमु से गिर्याज ब्रकट हो गई सब्सक्राइब इतने साल रुप गिर्याज की आकास को स्कर सकराँ था सोयम गिर्याज बले देखो मैं सोयम गिर्याज गोबर धन हूं आज का इन गिर्याज की सेवा में जो केवल एक अर्ण का दाना मेरी सेवा में लगा दी मैं उनका आश्री बाता हूं किसी जीवन में घर में अर्ण बस्क्र की अभाव नहीं पड़ेगी मां अर्ण पुर्णा घर में भरी रहेगी यह गिर्याज की मुह से निकली हुई बादी है इसलिए बले है ब्रजवाजि यह गिर्याज सब इच्छाओं को यहां तक भी क्रिष्ण की इच्छावज अगर पूरी करने वाले तो भी गिर्याज गुवर्ध है नहीं इसी जगत का जो चीजी मागना माग लो लेकिन एक जन्र मागना जानतों क्या चीजिए कर दिये संसारका अधान दौलत पुत्र प जब क्यों क्यों सुचते हैं फिले धर दौलत देखे रहे तो छोड़ देते तुझा लेकिन जब कोई भक्ति मांता है ना इनको उनका बसिवुत होना पड़ता है यह सखाओं को जुठा लगाते हैं कोपियों को चन्र में गिर्टे बले कियों यह भक्ति में भगवाद यह जया लगाते हैं थाकुर जी भग्ति चीज़ को सहज में नहीं देते हैं जब देखते हैं निश्कपत हिर्दैस तुम मांग रहे हो तब यह भक्ति प्रदान करते हैं इस गिर्राज से भदी तो जरूर माघना गिर्ज़ से इतने में गिर्राज को बबर्धन हाथ पसार पस सार करके था रहते, मिनोट में उन्हेने सब को चुखा लिये, बले आनो रे, आनो रे, मतला और ला, और ला. आनो रे, मतला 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 रे प्रिया है करशाते को सिकी दे परिकर पाओ करशाते को सिकी दे परिकर पाओ करशाते करशाने जे फ्योंके जे पर आ कर्शाघ्यान की देला लेट्टों शप्रफदी नियुदारी ने अटोर्फट्सु अटेर्प जिए नियुदा सुप्र हागाओ हुआ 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 हु कर दो जो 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 ज डुश्री ओमर्दन महराज, महराज, तेरे आधे मुक्त पिराज़, तेरे आधे मुक्त पिराज़, अधे पिराज़, तेरे पार देंके सबीराई देरेओ उश्री उश्री तरजे देगा उबर्दक महराज महराज तेरे आपने मकोने धीराज देरो तेरे को वेड़े देंके महराज महराज मारे मारे, को यूटे जब एाल जी अज़ तो पहाने चड़े तो पूले चड़े तो पहाने चड़े तो पूले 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 तो पूले चड़े तो पूले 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 मारा आसलोगी ओ। मारा आसलोगी ओ। ओ। ुदी ओ॥ चार टो कर देए दो डवी दो चार टो शिर वा है कि अविनर नहीं और हमांगी और साथ है zar फुर तैसाес कि अझे घंजाही जहीं के एन्युट को कि अथनायाहा कि बदुछ कर पन्तूं साथ कि अरही है अरह कि अबंदे़ан कि सामसरा मी अप vaccinated सो और कॉछार पान धुछ कर छोवर क है। झाल झाल